Chapter 19 indefinite integrals exercise 19.9 में आज हम नई टाइप पढ़ेंगे। हमारे पास टाइप है, इस फॉर्म में दिया होगा integral, integral f of x raise to power n into f dash x equal to d x is equal to, देखो हम इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, f of x raise to power n plus one upon n plus one plus c. देखो f of x, f of x की डिफ्रेंशिएशन करोगे तो एफ डैश एक्स आएगा, क्या आएगा, एफ डैश एक्स। अब इसका प्रूफ देखो, मैं आपको प्रूफ बताता हूँ इसका। देखो पहले तो हम इस इंटीग्रल को आई ले लेते हैं, ये बनेगा एफ ऑफ एक्स की power n f dash x d x, ठीक है। अब देखो एफ ऑफ एक्स की डिफ्रेंशिएशन करें तो एफ डैश एक्स आती है, एफ ऑफ एक्स की डिफ्रेंशिएशन करें तो क्या आती है, एफ डैश एक्स। तो मैं इसको टी लूँगा, मेरे को ये मिल जाएगा। देखो मैं यह सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई कर रहा हूँ, t is equal to f of x, तो ये बनेगा d t by d x equal to, इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स से, एफ ऑफ एक्स की differentiation f dash x. Next step क्या करो, ये डी एक्स इधर ले जाओ, तो d t is equal to f dash x d x. अब ये वैल्यूज आप इस इंटीग्रल में रिप्लेस करो, तो सबसे पहले देखो क्या f of x, f of x को क्या लिया था टी, तो ये बनेगा t raise to power n. फिर क्या f dash x d x, f dash x d x की वैल्यू डी टी। अब आप इसकी इंटीग्रेशन कर दो, t raise to power n की इंटीग्रेशन क्या होती है, t raise to power n plus one upon n plus one plus c. अब अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो क्या है, टी की वैल्यू है एफ ऑफ एक्स, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ एक्स की power n plus one upon n plus one plus c. देखो ये मैंने प्रूफ कर दिया, मैंने एल एच एस ली थी, मैंने उसको आर एच एस के इक्वल प्रूफ कर दिया। मेरा कहने का मतलब था अगर आपके पास दिया हो f of x raise to power n और एफ डैश एक्स दिया हो, तो आप उसको इस फॉर्मूले में भी यूज़ कर सकते हो, एफ ऑफ एक्स की power n plus one upon n plus one. जैसे एग्जाम्पल लेते हैं उससे क्लियर हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो आपके पास है sine cube x into cos x, ये दिया, ठीक है। अब आपने इसको डायरेक्टली करना है, एक स्टेप में करना है, तो कैसे करेंगे, देखो आपने क्या करना है, सबसे पहले देखना है एफ ऑफ एक्स कौन सा है और एफ डैश एक्स कौन सा है। साइन एक्स की डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा, कॉस एक्स। तो ये हो गया हमारा एफ ऑफ एक्स और ये हो गया एफ डैश एक्स। तो क्या फॉर्मूला है, फॉर्मूला है हमारे पास, तो देखो ये है एफ ऑफ एक्स और ये है एफ डैश एक्स। अब कैसे पता चला, साइन एक्स की डिफ्रेंशिएशन करोगे तो कॉस एक्स, कॉस एक्स की डिफ्रेंशिएशन करोगे तो माइनस साइन एक्स। तो ये है माइनस साइन एक्स, नहीं है ना, तो इसका मतलब ये एफ ऑफ एक्स, ये एफ डैश एक्स। तो क्या फॉर्मूला है हमारे पास, अगर हमारे पास हो एफ ऑफ एक्स की power n f dash x d x, तो क्या फॉर्मूला है उसका, एफ ऑफ एक्स की power n plus one upon n plus one. तो मतलब आप इसको क्या लिख सकते हो, sine three plus one, three plus one four upon four. तो आप इसको डायरेक्टली भी लिख सकते हो, साइन की power four x upon four plus c, या सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर सकते हो, जो आपको ठीक लगे। एक्सरसाइज 19.9 का क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, integral log x upon x d x. अब देखो या तो इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से कर लो या तो जो मैंने फॉर्मूला बताया उस फॉर्मूले से कर लो। तो पहले मैं आपको सब्स्टिट्यूशन से मेथड से कराऊंगा और फिर फॉर्मूले से कराऊंगा, दोनों मेथड से बताता हूँ। देखो कैसे, लॉग एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है, लॉग एक्स की डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स। तो आपने क्या करना है, लॉग एक्स को टी ले लेना, t is equal to log x. अब आप इसकी डिफरेंशिएशन करो, d t by d x equal to क्या आ जाएगी इसकी differentiation, one by x. Next step क्या करो, इस डी एक्स को उधर ले जाओ, one by x d x. अब आपने ये वैल्यूज इस इंटीग्रल में रिप्लेस करनी है। तो देखो क्या आएगा, I equal to log x को क्या लिया था, लॉग एक्स को लिया था टी, ये हो गया टी। फिर उसके बाद देखो डी एक्स अपॉन एक्स की value, d x upon x को आपने क्या लिया था, डी टी, ठीक है। अब देखो ये बना टी रेस टू पर वन, तो टी रेस टू पर वन की इंटीग्रेशन क्या होती है, t raise to power one plus one two upon two, one plus one two. ये मैंने एक्स रेस टू पर एन वाला फॉर्मूला लगाया, एक्स रेस टू पर एन की इंटीग्रेशन होती है ना, x raise to power n plus one upon n plus one, ठीक है। और आप यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो क्या है, लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा लॉग एक्स का होल स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। अगर आपको यही डायरेक्टली करना हो, लेकिन आप ये वाला मेथड जो है वो पेपर में अप्लाई करना, अगर आपको ऑब्जेक्टिव में करना है, जैसे मान लो आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठे हो तो आपको डायरेक्टली करना है, ठीक है। उसके लिए देखो क्या करेंगे, मैंने आपको अभी फॉर्मूला बताया था ना ये वाला, एफ ऑफ एक्स की power n into f dash x d x, क्या बताया था, एफ ऑफ एक्स की पावर N plus one n plus one plus c, ये बताया था ना। तो अब आप मान लो इस फॉर्मूले से आपको ये क्वेश्चन करना है, ये दिया log x की power log x upon x d x, ठीक है। आप देखो इसको ऐसा लिख सकते हो log x into one by x d x, ठीक है। अब हमने देखना है इसमें एफ ऑफ एक्स कौन है और एफ डैश एक्स कौन है। अगर आप log x की डिफ्रेंशिएशन करो, log x की डिफ्रेंशिएशन आती है वन बाई एक्स, तो ये हो जाएगा हमारा एफ ऑफ एक्स और ये हो जाएगा एफ डैश एक्स, ठीक है। ये पूरा, ये पूरा हमारा एफ ऑफ एक्स और ये पूरा एफ डैश एक्स। तो क्या फॉर्मूला है इसका? और देखो log x की पावर यहाँ पे कितनी है, पावर n है ना, तो यहाँ पे log x की पावर वन कर दो, ठीक है। तो क्या बनेगा, log x की पावर वन है, एफ ऑफ एक्स, देखो ये फॉर्मूला लगाना है, एफ ऑफ एक्स है log x, तो log x की power one plus one two upon one plus one two. तो आप इस क्वेश्चन को डायरेक्टली भी इस फॉर्मूले से कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये फॉर्मूला आप सीबीएसई के एग्जाम में मत अप्लाई कर देना, ठीक है। तो उस, उसमें आपको इस वाले मेथड से करना पड़ेगा। तो ये आ गया हमारा दोनों मेथड से आंसर। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, integral log one plus one by x d x upon x into one plus x. देखो यहाँ पे ना मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई करूँगा इसकी इंटीग्रेशन करने के लिए। तो सब्स्टिट्यूशन मेथड में देखो क्या करेंगे, सबसे पहले ना ये जो हमें दिख रहा है ना log one plus one by x, इसकी डिफ्रेंशिएशन करके देखते हैं क्या आती है। अगर ये, ये मिल गई ना हमें x upon one plus x, तो फिर हम इसको टी ले लेंगे। देखो कैसे, log one plus one by x की डिफ्रेंशिएशन करो, इसको x बढ़ो, x की डिफरेंशिएशन, log x की डिफ्रेंशिएशन वन बाई एक्स, तो ये हो जाएगा one upon one plus one by x, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, इसकी डिफ्रेंशिएशन करेंगे वन की ज़ीरो, वन बाई एक्स की डिफ्रेंशिएशन देखो कैसे करेंगे, इसको हम ऊपर ले जाएंगे वन बाई एक्स को, ये बनेगा x की पावर माइनस वन। तो x रेज टू पर n का फॉर्मूला होता है ना माइनस एक्स माइनस टू, मतलब n x n minus one. तो इसको हम नीचे ले आएंगे, ये बन जाएगा, इसको नीचे लाओगे तो ये बनेगा minus one by x square. तो वन बाई एक्स की डिफ्रेंशिएशन होती है minus one by x square, ठीक है। अच्छा, इसका एलसीएम लो, X plus one upon x into minus one by x square, ये और ये कैंसिल, तो क्या बचा हमारे पास, माइनस वन, पहले x लिखो फिर x plus one, तो देखो ये यही आ गई ना, x one plus x, तो हम इसको t लेंगे, हमें ये मिल जाएगा। देखो कैसे, पहले तो मैंने ये रफली बताया, t is equal to log one plus one by x. अब इसकी डिफ्रेंशिएशन करो, log x की क्या आई थी, one upon one plus one by x. फिर हमने इसकी करनी थी ना, इसकी देखो क्या आई थी, वन की ज़ीरो और वन बाई एक्स की बताई थी ना मैंने, वन बाई एक्स की डिफ्रेंशिएशन आई थी minus one by x square, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये माइनस इधर ले जाओ और डी एक्स उधर, तो देखो ये क्या बनेगा, माइनस डी टी, और इसका एलसीएम भी ले लो, x plus one upon x into one by x square और ये वाला डी एक्स, ये एक्स और ये एक्स कैंसिल कर दो, तो बचेगा माइनस डी टी, ये पहले एक्स लिखो। अब ये वैल्यूज़ आप इंटीग्रल में रिप्लेस करो। सबसे पहले देखो आपने इसको क्या लिया था, इसको लिया था t, ठीक है, यहाँ लिखूंगा t, और फिर इसकी वैल्यू देखो क्या, dx upon x one plus x. देखो dx upon x one plus x की वैल्यू माइनस डी टी, तो ये हो गया हमारा t और ये पूरा हो जाएगा माइनस डी टी। तो देखो ये हो गया t और ये हो गया माइनस डी टी, माइनस बाहर निकाल लो, ये बना t डी टी, ये बना t की पावर वन। अब देखो x raise to power n की integration x raise to power n plus one upon n plus one, तो ये हो जाएगा t की power one plus one two, one plus one two. अब यहाँ पे t की वैल्यू डाल दो, t की वैल्यू देखो क्या, t की वैल्यू है log one plus one by x, तो t की वैल्यू क्या है log one plus one by x का होल स्क्वायर। ये आ गया हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, इंटीग्रल वन प्लस रूट एक्स का whole square upon root x d x. अब देखो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं वन प्लस रूट एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होगी। देखो वन प्लस रूट एक्स की डिफरेंशिएशन वन की तो हो जाएगी ज़ीरो। अच्छा, रूट एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है? रूट एक्स की डिफरेंशिएशन होती है one by two root x, तो ये हो जाएगी one by two root x. तो देखो वन बाय रूट एक्स चाहिए था हमें, ये है ना वन बाय रूट एक्स, तो मैं इसको टी लूंगा, मेरे को ये डी टी मिल जाएगा। देखो कैसे, t is equal to one plus root x, यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज कर रहे हैं। इसकी डिफरेंशिएशन आ जाएगी d t by d x equal to one की ज़ीरो और रूट एक्स की differentiation one by two root x. अब देखो यहाँ पे टू नहीं है ना, तो टू को इधर ले जाओ, डी एक्स को इधर, तो ये बनेगा टू, ये टू इधर आ रहा है, two d t equal to one by root x और ये डी एक्स इधर। अब ये वैल्यूज आप इस वाले इंटीग्रल में रिप्लेस करो, तो देखो क्या आएगा, I इक्वल टू, सबसे पहले देखो वन प्लस रूट एक्स को क्या लिया हमने, वन प्लस रूट एक्स को टी लिया, तो ये बना टी स्क्वायर। फिर उसके बाद देखो ये बचा हमारे पास dx upon root x, dx upon root x की वैल्यू टू डी टी, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, ये टू बाहर निकाल लेंगे और ये बनेगा टी स्क्वायर डी टी। अब यहाँ पे एक्स रेज टू पर एन का फॉर्मूला लगा दो, क्या होती है इसकी integration, x raise to power n plus one upon n plus one plus c. तो ये हो जाएगा, यहाँ पे पावर टू है ना, two plus one three upon three, और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो। टी की वैल्यू देखो क्या है, टी की वैल्यू है वन प्लस रूट एक्स, तो ये आ जाएगा वन प्लस रूट एक्स का whole cube upon three plus c. ये आ गया हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास under root one plus e x into e x d x. अब देखो यहाँ भी हम सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई करेंगे, या आप वो जो मैंने पहला वाला फॉर्मूला बताया उस फॉर्मूले से भी इसको डायरेक्टली कर सकते हो। तो देखो सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या करेंगे, अगर आप वन प्लस ई एक्स की डिफरेंशिएशन करो, वन की डिफरेंशिएशन ज़ीरो, ई एक्स की डिफरेंशिएशन ई एक्स, देखो है ना ई एक्स, तो मैं इसको लूँगा टी और ये मेरे को डी टी में मिल जाएगा। देखो कैसे, मैं अंडर रूट को भी लेके चलूँगा इस बार, t is equal to under root one plus e x, ठीक है। यहाँ पे मैं स्केयरिंग कर रहा हूँ, स्केयरिंग बोथ साइड, तो ये बन जाएगा t square equal to one plus e x. अब करो इसकी डिफरेंशिएशन, टी स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू टी, फिर टी की करेंगे d t by d x is equal to one की ज़ीरो, ई एक्स की ई एक्स, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये डी एक्स इधर ले जाओ, two t d t is equal to e x d x. अब ये वैल्यूज हम इस इंटीग्रल में रिप्लेस करेंगे। देखो सबसे पहले आपने इसको क्या लिया था, इसको लिया था टी, तो ये बनेगा टी इंटू, फिर है e x d x, e x d x की value two t d t. Next step देखो क्या करेंगे, ये टू बाहर निकाल लो, टी इंटू टी क्या बनता है, t into t t square. अब टी स्क्वायर की इंटीग्रेशन क्या होती है, एक्स रेज टू पर एन का formula, x raise to power n plus one upon n plus one, तो ये बन जाएगा t raise to power two plus one three upon three plus c. अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो ये है under root one plus e x, तो यहाँ डाल रहा हूँ मैं, तो ये बनेगा हमारे पास two by three under root one plus e x का क्यूब प्लस सी। तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, अगर आपको अंडर रूट को हटाना है ना तो ऐसे भी लिख दो वन प्लस ई एक्स। देखो अंडर रूट होता है हमारे पास, अंडर रूट एक्स को ना हम एक्स की पावर वन बाई टू भी लिख सकते हैं, तो ये पावर वन बाई टू है, तो three into one by two कितना हो जाएगा, three by two plus c. ये आ गया हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास इंटीग्रल, ये है cube root of three, cube root of three cos square x into sine x d x. अब देखो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। देखो क्यूब रूट ऑफ थ्री को ना हम ऐसा भी लिख सकते हैं वन बाई एक्स, जैसे हमारे पास होता है ना under root x, under root x को हम लिखते हैं ना एक्स की पावर वन बाई टू। अगर वो क्यूब रूट ऑफ एक्स ऐसा हो तो हम इसको लिख सकते हैं एक्स की पावर वन बाई थ्री, ठीक है। तो dot sine x d x. Next step देखो क्या करेंगे, ये पावर दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगी, तो ये पावर कितनी हो जाएगी, कॉस एक्स की power two by three into sine x d x, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे। कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है, कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, तो है ना हमारे पास साइन एक्स, तो मैं इसको टी लूंगा, मेरे को ये मिलेगा। देखो कैसे, t is equal to cos x, इसकी डिफरेंशिएशन करो d t by d x equal to cos x की डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, माइनस को इधर ले आओ और डी एक्स को उधर ले जाओ, minus d t is equal to sine x d x. देखो माइनस इसलिए इधर लाया क्योंकि यहाँ पे माइनस नहीं था। अब ये वैल्यू हम यहाँ रिप्लेस करेंगे। देखो कॉस एक्स को क्या लिया था, टी, तो ये बन गया टी की पावर टू बाई थ्री। फिर साइन एक्स डी एक्स की value, sine x d x की वैल्यू माइनस डी टी, ठीक है, माइनस बाहर निकाल लो तो ये बनेगा टी की power two by three d t. अब यहाँ पे देखो x raise to power n का, एन की इंटीग्रेशन क्या होती है, x raise to power n plus one upon n plus one, ठीक है। तो यहाँ पे एन है टू बाई थ्री, तो two by three plus one, two by three plus one कितना होता है, अ, two plus three five by three, और यहाँ भी five by three plus c. अब क्या करो, यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो। टी देखो क्या था, टी को हमने लिया था कॉस एक्स, ये उल्टा होके थ्री ऊपर आ जाएगा, minus three by five cos x की power five by three plus c. ये आ गया हमारा आंसर।
अगर आपने इसको ऐसे भी लिख सकते हो, अगर इतना भी लिखोगे तो भी ठीक है, अगर ऐसे हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कॉस की power five by three x, ये एक ही बात होती है, ये लिखो या ये लिखो, ये दोनों सेम ही है। तो ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, integral e raise to power x d x upon one plus e x का होल स्क्वायर। अब देखो इसकी इंटीग्रेशन में भी हम सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ करेंगे। सबसे पहले मेरे को बताओ वन प्लस ई एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है। वन की डिफरेंशिएशन ज़ीरो और ई एक्स की डिफरेंशिएशन ई एक्स। तो मैं क्या करूँगा, वन प्लस ई एक्स को टी ले लूँगा। देखो कैसे, वन प्लस ई एक्स को मैंने ले लिया t, t is equal to one plus e x, ठीक है। करो इसकी differentiation with respect to x से, d t by d x equal to one की हो जाएगी ज़ीरो और ई एक्स की ई एक्स। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, डी एक्स को इधर ले आओ, d t is equal to e x d x, ठीक है। अब ये वैल्यूज आप यहाँ रिप्लेस करो, I इक्वल टू, सबसे पहले देखो क्या, e x d x, e x d x की वैल्यू डी टी अपॉन, फिर है वन प्लस ई एक्स का होल स्क्वायर। देखो वन प्लस ई एक्स को हमने लिया था टी, तो ये बनेगा टी का स्क्वायर, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, इसको आप ऊपर ले जाओ, ये बनेगा टी की power minus two d t. अब यहाँ पे x raise to power n का फॉर्मूला लगा दो, क्या होता है, x raise to power n plus one upon n plus one. तो देखो minus two plus one, minus two plus one कितना हो जाएगा, minus two plus one minus one upon minus two plus one minus one, क्योंकि यहाँ पे एन था माइनस टू। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये माइनस ले जाओ ऊपर और t का इन्वर्स को नीचे ले आओ, तो ये बनेगा वन बाई टी, ठीक है। और यहाँ पे t की वैल्यू डाल दो, t की वैल्यू देखो क्या, वन प्लस ई एक्स, तो ये आ जाएगा one plus e x plus c. ये आ गया हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, integral cot cube x into cosec square x d x. अब देखो यहाँ भी सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे। कॉट एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है? कॉट एक्स की डिफरेंशिएशन होती है माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, होती है ना ये। तो देखो है कोसेक स्क्वायर एक्स, मैं इसको टी लूंगा, मेरे को ये मिल जाएगा डी टी में। देखो कैसे, t is equal to cot x, ठीक है, इसको दोबारा लिखते हैं, t is equal to cot x. अब इसकी डिफरेंशिएशन करो, कॉट एक्स की differentiation minus cosec square x. अब यहाँ पे माइनस नहीं है ना कोसेक के साथ, तो माइनस को ले जाओ dt की तरफ, माइनस dt और dx को इधर ले आओ, cosec square x dx। ये वैल्यूज यहाँ रिप्लेस करो, तो ये बनेगा I equal to integral. सबसे पहले देखो कॉट एक्स को क्या लिया था, कॉट एक्स को t, तो ये बना t का क्यूब। फिर देखो क्या, cosec square x dx, cosec square x को क्या लिया था हमने, cosec square x dx को माइनस dt, तो माइनस बाहर निकालो, ये बनेगा t का क्यूब dt। अब यहाँ पे x रेज टू पर n का फॉर्मूला लगा दो, क्या होता है, x raise to power n plus one upon n plus one. तो ये कितना हो जाएगा, थ्री है ना यहाँ पे, three plus one four, three plus one four, t की power four upon four plus c. अब लास्ट स्टेप क्या करो, यहाँ पे t की वैल्यू डाल दो। t देखो क्या है, t है कॉट एक्स, तो ये बनेगा कॉट एक्स की power four upon four plus c. आप यहाँ तक छोड़ो तो भी ठीक है, अगर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, minus one by four cot, ये पावर में आ जाए, इधर आ जाएगा फोर प्लस सी, ये दोनों से एक ही बात होती है। तो ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, integral e raise to power sine inverse x का whole square upon under root one minus x square d x. अब देखो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो साइन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है। साइन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन होती है one upon under root one minus x square. Sine inverse x की डिफरेंशिएशन होती है one upon under root one minus x square. तो देखो है ना यहाँ पे one upon under root one minus x square, तो मैं साइन इनवर्स एक्स को टी लूंगा। देखो यहाँ सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करूंगा, T is equal to sine inverse x. तो इसकी डिफ्रेंशिएशन करो, क्या आएगा, d t by d x equal to, इसकी डिफ्रेंशिएशन अभी बताई, one upon under root one minus x square. इस डी एक्स को इधर ले जाओ, d t is equal to one upon under root one minus x square d x. अब ये वैल्यूज आप इस इंटीग्रल में रिप्लेस करो। देखो साइन इनवर्स एक्स को लिया था टी, तो ये बना ई की पावर टी का होल स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद देखो इसकी value dx upon under root one minus x square, dx upon under root one minus x square की वैल्यू dt। अब देखो ये दोनों पावर्स क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई, तो ये बनेगा e raise to power two t d t. अब e raise to power x की इंटीग्रेशन क्या होती है, e raise to power x ही होती है ना, तो e raise to power two t की क्या हो जाएगी, सेम अपॉन, एक चीज और आती है अपॉन x का कोफिशिएंट, टी का कोफिशिएंट देखो कितना है, टी का कोफिशिएंट है टू, तो वो आपको नीचे लिख देना है। जैसे आप डिफ्रेंशिएशन करते हो ना, अगर टू टी की डिफ्रेंशिएशन करो तो क्या आएगी, टू, तो वो आप इनटू में लिखते थे ना डिफ्रेंशिएशन में, इंटीग्रेशन में आपको डिनोमिनेटर में लिखना है, ठीक है। और फिर यहाँ पे टी की वैल्यू डाल देनी है, टी की वैल्यू, या एक काम करो टी की वैल्यू डालने से पहले इसको ना आप वापस ऐसे लिख दो, ई का होल स्क्वायर अपॉन टू, मतलब सेम ही बात है ना ये। अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, देखो टी की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू है हमारे पास साइन इनवर्स एक्स, तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन था हमारे पास, integral one plus sine x upon under root x minus cos x d x. अब देखो इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो x माइनस कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है, x की डिफरेंशिएशन वन, कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, तो माइनस माइनस प्लस, तो x माइनस कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या आ रही है, वन प्लस साइन एक्स, है ना, यहाँ पे वन प्लस साइन एक्स। तो मैं क्या करूँगा, इसको ले लूँगा टी और मेरे को ये डी टी मिल जाएगा। देखो कैसे, यहाँ पे ना मैं अंडर रूट भी ले लूँगा, अंडर रूट भी ले लेते हैं, स्केयरिंग कर लेंगे।
ये देखो मैंने अंडर रूट के साथ ले लिया। डिफ्रेंशिएट करने से पहले स्केयरिंग कर लेते हैं, स्केयरिंग बोथ साइड, तो ये बनेगा t square equal to x minus cos x. अब करो इसकी डिफ्रेंशिएशन, टी स्क्वायर की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, टू टी, फिर टी की करेंगे d t by d x, x की वन, कॉस एक्स की माइनस साइन एक्स, तो माइनस पहले का, तो ये हो जाएगा साइन एक्स। अब क्या करो, ये डी एक्स इधर ले जाओ, तो ये बनेगा two t d t is equal to one plus sine x d x. अब देखो ये वैल्यूज हम यहाँ रिप्लेस करेंगे इंटीग्रल में, तो देखो सबसे पहले क्या, one plus sine x d x, one plus sine x d x की value two t d t upon, और देखो इसको क्या लिया था अंडर रूट वाले को, अंडर रूट वाले को लिया था टी, तो ये हो गया टी। अब ये टी और ये टी कैंसिल, टू को बाहर निकाल लो, ये हो जाएगा डी टी। अब देखो इंटीग्रेशन और डी, ये और ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं, तो क्या बचेगा टी, इंटीग्रेशन और डी कैंसिल हो जाते हैं तो बचेगा टी, मतलब डी एक्स की इंटीग्रेशन एक्स होती है ना, तो डी टी की टी। अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो ये है two under root x minus cos x plus c, ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारे पास, integral one upon under root one minus x square into sine inverse x का होल स्क्वायर डी एक्स। अब देखो यहाँ भी सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे। सबसे पहले बताओ साइन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है। साइन इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन होती है one upon under root one minus x square होती है ना, तो यहाँ पे है भी वन बाय है, तो मैं इसको लूँगा टी, मेरे को ये डी टी मिल जाएगा। देखो कैसे, t is equal to sine inverse x, इसकी डिफरेंशिएशन करो d t by d x equal to sine inverse x की differentiation one upon under root one minus x square. अब डी एक्स को उधर ले आओ, d t is equal to one upon under root one minus x square d x. अब ये वैल्यू आप यहाँ पे इंटीग्रल में रिप्लेस करो, I इक्वल टू, सबसे पहले देखो इसकी वैल्यू क्या है, D x upon under root one minus x square की वैल्यू क्या है, डी टी, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ d t upon sine inverse x को क्या लिया था, टी, तो ये बन गया टी का स्क्वायर, ठीक है। इसको ऊपर ले जाओ, ये ऊपर जाके क्या बनेगा, टी की power minus two D T. अब यहाँ पे इसकी इंटीग्रेशन कर दो, x raise to power n वाला फॉर्मूला लगा के क्या होता है, x raise to power n plus one upon n plus one. तो ये क्या बनेगा, minus two plus one, minus two plus one minus one, minus two plus one minus one. अब देखो नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये माइनस ऊपर ले जाओ और टी इनवर्स को नीचे ले आओ, तो ये बनेगा one by t plus c, और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो। टी की वैल्यू देखो क्या, साइन इनवर्स एक्स, तो ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया है हमारे पास, integral cot x upon under root sine x d x. सबसे पहले देखो क्या करेंगे, हम कॉट एक्स को चेंज करेंगे। कॉट एक्स क्या होता है, कॉट एक्स होता है cos x by sine x. तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कॉट एक्स को चेंज करूँगा, तो ये बनेगा cos x upon sine x, और ये जो देखो ये रू ये नीचे ही है ना, तो ये इसके साथ ही आ जाएगा क्योंकि ये डिनोमिनेटर में ही था ना, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, साइन एक्स की पावर देखो यहाँ पे साइन एक्स की पावर कितनी है, वन, और अंडर रूट को हम लिख सकते हैं ना one by two, under root one by two ही होता है ना, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, when bases are same powers are added, यही होता है। तो यहाँ पे पावर कितनी है, one plus one by two, one plus one by two कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे। साइन एक्स की डिफरेंशिएशन कॉस एक्स, तो मैं इसको टी ले लूँगा, मेरे को ये ऊपर वाला मिल जाएगा। तो देखो कैसे, T is equal to sine x, इसकी डिफ्रेंशिएशन करो d t by d x equal to sine x की डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स। अब डी एक्स को इधर ले आओ, d t is equal to cos x d x, ठीक है। अब ये वैल्यूज आप यहाँ रिप्लेस करो, I equal to सबसे पहले देखो क्या cos x d x, cos x d x की value d t upon sine x को हमने क्या लिया था, साइन एक्स को टी लिया था, तो ये बना टी की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, इसको ऊपर ले आओ, ये ऊपर आके बनेगा टी की power minus three by two d t, यही बनेगा ना। अब देखो x raise to power n की इंटीग्रेशन क्या होती है, x raise to power n plus one upon n plus one, तो यहाँ पे है minus three by two, minus three by two plus one कितना होगा, minus three by two plus one होता है माइनस वन बाई टू, और नीचे भी minus three by two plus one minus one by two plus c, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, ये जो टू है ना ये उल्टा होके ऊपर आएगा, तो ये बनेगा माइनस टू, ये माइनस भी ऊपर आ जाएगा, टी की power minus one by two plus c. Next step देखो क्या करेंगे, इसको भी नीचे ले आओ, ये टी नीचे आ जाएगा, ये बनेगा टी की power one by two plus c, ठीक है। अब इसको देखो क्या करेंगे, हम ना वन बाई टू को रूट भी लिख सकते हैं, तो ये बनेगा रूट टी प्लस सी, और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो। टी की वैल्यू देखो क्या थी, टी की वैल्यू थी साइन एक्स, यही है ना, तो ये आंसर आ गया minus two upon root sine x plus c, तो ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारे पास, integral tan x upon under root cos x d x. यहाँ देखो क्या करेंगे, सबसे पहले ना हम tan x को चेंज करेंगे। tan x क्या होता है, tan x होता है sine x upon cos x, ठीक है। तो हम इसको चेंज करते हैं, तो ये आ जाएगा sine x upon cos x into, और ये इसके साथ ही आएगा क्योंकि ये नीचे ही था पहले का, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, यहाँ पे cos x की पावर है वन और यहाँ पे cos x की पावर वन बाय टू, यही है ना। अंडर रूट को हम वन बाय टू भी लिख सकते हैं ना, तो when bases are same powers are added, one plus one by two, one plus one by two, three by two, तो ये बनेगा sine x upon cos x की power three by two d x. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, cos x की, cos x की डिफरेंशिएशन माइनस साइन x, तो cos x को t ले लेते हैं, t is equal to cos x, करो इसकी differentiation d t by d x equal to minus sine x. अब देखो ऊपर वैल्यू किसकी चाहिए आपको, ऊपर वैल्यू चाहिए आपको साइन एक्स डी एक्स की, तो माइनस को उधर ले जाओ और डी एक्स को उधर, ये बनेगा minus d t equal to sine x d x. ठीक है, ये वैल्यू आप इंटीग्रल में डालो। सबसे पहले देखो क्या, sine x d x, sine x d x की वैल्यू माइनस डी टी, और कॉस एक्स को क्या लिया था टी, तो ये बना टी की पावर थ्री बाई टू। अब आप इसकी इंटीग्रेशन करो, इसको ले जाओ ऊपर, ये बनेगा टी की power minus three by two d t, minus बाहर निकाल दिया। अब x raise to power n का क्या फॉर्मूला होता है, integration of x raise to power n की यही होती है ना, तो यहाँ पे है माइनस थ्री बाई टू, तो minus three by two plus one minus one by two, और minus three by two plus one minus one by two. देखो क्या किया, एन की जगह था माइनस थ्री बाई टू, तो मैंने यहाँ दोनों जगह डाल दिया। अब ये माइनस और ये माइनस कैंसिल, ये टू उल्टा होके ऊपर आएगा, टू टी की power minus one by two plus c, और इसको क्या करो नीचे ले जाओ, नेगेटिव है ना तो नेगेटिव होके ऐसे बनेगा, और टी को आप वापस अंडर रूट में लिख दो, ये वन बाई टू है, इसको रूट में भी लिख सकते हैं ना, और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो। टी की वैल्यू देखो क्या थी, टी हमने लिया था कॉस एक्स को, तो ये आ जाएगा two under root cos x plus c, ये आ गया हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन दिया है हमारे पास, integral cos cube x upon under root sine x d x. अब देखो इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो साइन एक्स की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, साइन एक्स की डिफ्रेंशिएशन होती है कॉस एक्स, है ना। लेकिन यहाँ पे कॉस तीन है, हमें चाहिए एक, तो हम इसको तोड़ते हैं। देखो मैं इसको क्या ऐसा लिख सकता हूँ, cos square x into cos x upon under root sine x, ठीक है, क्योंकि मेरे को एक कॉस एक्स चाहिए था ना, तो मैंने इसको दो और एक में तोड़ दिया। देखो अगर मैं साइन एक्स को टी ले लूँगा, मेरे को कॉस एक्स मिल गया, ये तो चलो हो गए दोनों, लेकिन इसका क्या होगा, तो हम ना इसका क्या करेंगे। देखो साइन एक्स को मैंने टी ले लिया तो ये हो जाएगा टी और ये हो जाएगा डी टी, इसका क्या होगा, इसका तो हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, इस कॉस स्क्वायर एक्स को साइन में चेंज करेंगे। देखो कैसे, sine square x plus cos square x one होता है ना, होता है ना, तो cos square x equal to one minus sine square x हो जाएगा, होगा ना ये। तो देखो मैं इसको लिख रहा हूँ कॉस स्क्वायर एक्स को one minus sine square x into cos x d x upon under root sine x, ठीक है। अब हम सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे, यहाँ पे साइन एक्स को ले लेंगे टी, यहाँ पे ना मैं अंडर रूट के साथ लूँगा, देखो अंडर रूट के साथ लूँगा, ऐसा क्यों, यहाँ पे मैं स्केयरिंग कर लूँगा। फिर देखो यहाँ पे मैं स्केयरिंग कर रहा हूँ तो ये बनेगा t square equal to sine x. तो मैंने यहाँ पे क्या की, स्केयरिंग बोथ साइड, ठीक है। अब आप इसकी डिफ्रेंशिएशन करो, टी स्क्वायर की two t d t by d x equal to sine x की डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स। अब क्या करो, इस डी एक्स को इधर ले आओ, two t d t is equal to cos x d x. ये वैल्यूज आप इस इंटीग्रल में रिप्लेस करो। यहाँ पे देखो क्या बनेगा, I equal to, सबसे पहले देखो क्या, one minus sine square x. तो देखो साइन एक्स की वैल्यू क्या, साइन एक्स की वैल्यू है टी स्क्वायर, यही है ना। तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, टी स्क्वायर का स्क्वायर मतलब टी फोर। साइन एक्स की वैल्यू है टी स्क्वायर, तो हमें चाहिए साइन स्क्वायर एक्स की, उसकी हो जाएगी टी फोर।
इंटू फिर है cos x d x, cos x d x की value, cos x d x की value two t d t upon, फिर क्या बचा under root sine x, under root sine x को क्या लिया था टी। ये आ गई हमारी वैल्यूज यहाँ तक, ये और ये कैंसिल। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, टू बाहर, ये बनेगा one minus t four d t. अब नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, इंटीग्रेशन अलग अलग कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा two integral one into d t d t और ये बनेगा टी फोर डी टी। अब देखो डी टी की इंटीग्रेशन क्या होती है, इंटीग्रेशन और डी कैंसिल हो जाएगा तो क्या आ जाएगा टी, और यहाँ पे x raise to power n का फॉर्मूला क्या होता है, x raise to power n plus one upon n plus one. तो टी की power four, four plus one five, four plus one five, तो ये आ गया हमारा आंसर। और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो क्या थी, टी की वैल्यू थी हमारे पास अंडर रूट, ये देखो ये थी ना टी की value under root sine x, तो हम यहाँ पे टी की वैल्यू डालेंगे तो ये हो जाएगा two under root sine x minus one by five, यहाँ भी टी की वैल्यू डाल रहा हूँ, अंडर रूट साइन एक्स की पावर फाइव प्लस सी। अब यहाँ तक छोड़ो या इसको थोड़ा सॉल्व करना है तो वो भी कर सकते हैं। देखो इस टू से इसको मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा two under root sine x minus ये बनेगा टू बाय फाइव, ये टू से दोनों को मल्टीप्लाई किया। अब देखो यहाँ पे अंडर रूट को ना, यहाँ देखो अंडर रूट को हम वन बाय टू भी लिख सकते हैं ना, इस वाले अंडर रूट टू को, तो ये दोनों पावर्स मल्टीप्लाई हो जाएंगी, five into one by two, तो कितना हो जाएगा five by two plus c. ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जैसे किया ना वैसे ही सेम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। तो देखो क्या करेंगे इसमें भी, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है integral sine cube x upon under root cos x d x. अब देखो क्या करेंगे, जैसे थर्टीन किया सेम फोर्टीन भी करेंगे वैसे।
सबसे पहले देखो कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है। कॉस एक्स की डिफरेंशिएशन होती है माइनस साइन एक्स, लेकिन यहाँ पे साइन तीन है, हमें कितना चाहिए एक, तो हम क्या करेंगे इसको तीन में, दो और एक में तोड़ेंगे। ये देखो मैंने इसको एक और ये तोड़ दिया मैंने दो और एक में, और नीचे सेम लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, अगर मैंने कॉस एक्स को टी ले लिया तो मेरे को ये मिल जाएगा डी टी में, मिल जाएगा ना। तो इसका क्या होगा, तो हमें इस वाले साइन स्क्वायर एक्स को ना कॉस में चेंज करना पड़ेगा। तो आपको ये पता है ना साइन स्क्वायर एक्स क्या होता है, one minus cos square x, ये फॉर्मूला होता है ना। तो ये फॉर्मूला हम यहाँ अप्लाई करते हैं, one minus cos square x sine x d x upon under root cos x. अब हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन यूज़ करेंगे। देखो मैं कॉस एक्स को टी ले रहा हूँ, लेकिन अंडर रूट, अंडर रूट को भी ले रहा हूँ, ठीक है, अंडर रूट के थ्रू ले लिया मैंने। अब यहाँ पे स्केयरिंग कर लो तो क्या बनेगा, t square equal to cos x. इसकी डिफरेंशिएशन करो, टी स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू टी, फिर टी की करेंगे d t by d x, ठीक है, और कॉस एक्स की differentiation minus sine x. Next step क्या करो, इस माइनस को इधर ले आओ, minus two t d t और डी एक्स को उधर, साइन एक्स डी एक्स। अब ये वैल्यूज आप इस इंटीग्रल में रिप्लेस करो तो देखो क्या आएगा, I इक्वल टू सबसे पहले क्या है, one minus cos square x. देखो कॉस एक्स की वैल्यू क्या है, कॉस एक्स की वैल्यू है टी स्क्वायर, यही है ना, कॉस एक्स की value t square. Cos square x की वैल्यू क्या हो जाएगी, टी स्क्वायर का स्क्वायर मतलब टी फोर, तो कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू टी फोर, तो ये बना वन माइनस टी फोर, ठीक है। फिर है sine x d x, sine x d x की value minus two t d t upon, फिर क्या बचा under root cos x. Under root cos x को हमने क्या लिया था, अंडर रूट कॉस एक्स को टी लिया था, तो यहाँ आ जाएगा टी, ठीक है।
अब ये t और ये t कैंसिल, माइनस टू बाहर निकालो तो यहाँ बचा वन माइनस टी फोर। मैंने माइनस टू कॉन्स्टेंट बाहर निकाल लिया, ठीक है। अब इसकी इंटीग्रेशन अलग अलग करेंगे, ये बनेगा integration one into d t, one into d t d t minus, इसको इससे मल्टीप्लाई करो टी फोर डी टी। अब देखो इंटीग्रेशन और डी कैंसिल हो जाता है, क्या बचेगा टी, और यहाँ पे x रेज टू पर एन का फॉर्मूला लगाएंगे, क्या होता है x raise to power n plus one upon n plus one. तो ये है टी की power four, four plus one five upon five plus c. अब इस माइनस टू से इसको मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा माइनस टू टी और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus two upon five t five. अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की वैल्यू देखो क्या थी, टी की वैल्यू थी अंडर रूट कॉस एक्स, तो ये हो जाएगा minus two under root cos x plus two by five under root cos x की पावर फाइव प्लस सी। अब एक स्टेप और करना है, लास्ट स्टेप है, इसको सेम लिखो, minus two under root cos x plus two by five. अब देखो यहाँ पे मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ पे है अंडर रूट कॉस एक्स की पावर फाइव, ठीक है। अब देखो अंडर रूट को हम वन बाय टू भी लिख सकते हैं ना, तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगी, कितना हो जाएगा कॉस एक्स की पावर फाइव बाय टू, और फाइव बाय टू को ना हम ऐसा भी लिख सकते हैं, ये बना minus two under root cos x plus two by five, ये पावर के ऊपर ले आओ, कॉस की power five by two x plus c, ये आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे पास, Integral one upon under root tan inverse x into one plus x square d x. अब देखो यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ करेंगे। सबसे पहले बताओ tan इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है। देखो tan इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन ये होती है one upon one plus x square, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखो है ना one upon one plus x square, तो हम इसको टी ले लेंगे, हमें ये मिल जाएगा। देखो कैसे, t is equal to under root tan inverse x. देखो मैंने अंडर रूट के साथ ही ले लिया, मैं पहले स्केयरिंग करूंगा फिर डिफ्रेंशिएट करूंगा, स्केयरिंग बोथ साइड, तो ये बनेगा t square equal to tan inverse x. अब इसकी डिफ्रेंशिएशन करो, टी स्क्वेयर की डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, टू टी, फिर टी की करेंगे d t by d x, tan inverse x की differentiation one upon one plus x square, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, ये डी एक्स इधर ले जाओ, तो ये बनेगा two t d t is equal to one upon one plus x square, ये डी एक्स इधर आ रहा है। अब ये वैल्यूज़ जो हैं आप इस इंटीग्रल में रिप्लेस करो यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ये आई ले रहा हूँ, आई इक्वल टू इंटीग्रल, सबसे पहले ना हम इसकी वैल्यू डालते हैं d x upon one plus x square की value, d x upon one plus x square की वैल्यू है टू टी डी टी, ठीक है। फिर कौन रह गया, under root tan inverse x, under root tan inverse x को हमने क्या लिया था, टी, तो ये आ गया टी, ठीक है। ये टी और ये टी कैंसिल, तो ये टू बाहर निकाल लो, ये बनेगा डी टी। अब डी टी की इंटीग्रेशन क्या होती है, डी टी की इंटीग्रेशन होती है टी प्लस सी, और यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी की value under root tan inverse x, तो ये हो जाएगा under root tan inverse x plus c. ये आ गया हमारा आंसर।